गुड मॉर्निंग माई दियर चिल्डरिन 13 सेप्टेमबर संडे को ग्राणपेरेंस डे है तो हम कुछ ग्राणपेरेंस के लिए बनाएंगे और आज हम रेड डे सेलिब्रेट कर रहे हैं तो आज हम कुछ रेड रेड पहनेंगे रेड रेड ही कलर करेंगे और रेड कलर का कार्ड बनाके ग्राणपेरेंस को देंगे ग्राणपेरेंस मीन्स दादा, दादी, नाना और नानी किता प्यार करते हैं ना अपनको ग्राणपेरेंस किती चीज़े लाते हैं अपने लिए कभी-कभी पापा ममी हमको डांटते हैं हाना तो वो हमें बहुत प्यार करते हैं तो ये दिन ऐसा है जब हम अपने grandparents को एक प्यारासा card देके thank you बोल सकते हैं right children so let's see हम कैसे card बनाएंगे so you can take a sheet आप ऐसे एक sheet ले सकते हैं और उसको इस तरह से fold करें corner to corner join करें corner to corner और नीचे भी corner to corner join करके इसको अच्छे से press कर लें okay so this is our card यह हमारा card है हम इसको decorate करेंगे ज्धान रखें जब आप card के ओपर work करें तो आप ज्धान रखें कि right hand side opening flap होनी चाहिए यह right hand side open होना चाहिए ठीक है अब हम इसमें hand painting करेंगे red color की अब हमारा hand तो बहुत बड़ा है आपका hand तो छोटा साय ना तो आपका तो one sheet में बन जाएगा हम हम बड़े अपने hand से बना रहे हैं तो हम थोड़ी सी big sheet लेंगे okay so we are taking a bigger sheet let's begin सबसे पहले हम अपना वोई फेवरेट अपना red color का सिंदूर ले लेंगे and then we'll put a little water on it थोड़ा सा इसके उपर पानी डालिए और इसका color बनाएंगे अपन चाहिए आप spoon यूज़ कर सकते हैं brush यूज़ कर सकते हैं fingers use कर सकते हैं we can play around with colors इसमें आपको अपना पूरा hand dip करना है पूरा hand अच्छे से dip करना है इसके अंदर hand painting करेंगे अपन okay and then जो आपने card लिया है उसके front face पे हम अपना पूरा hand लगाएंगे लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपकी finger spread होनी चाहिए ऐसे मत रख लेना proper ऐसे spread करके अपना पेस्ट करना चलो देखें लेट्स पेस्ट येस और प्रेस करो अपना हाथ अच्छी तरह से अच्छी तरह से अपने hand को प्रेस करने ताकि पूरा अच्छ से चिपक जाए खुदी अपने left hand से अपना hand paste कर लीजी अच्छी से प्रेस कर लीजी ओके नाउ रिमूव इट बस देखो कितने अच्छी से आ गया है और जहां जहां आपको कम लग रहा है हम वहां पर थोड़ा सा red color कर सकते हैं with the finger now we will put some red bindis on it आपके पास bindis होंगी ना तो हम कुछ red bindis लगाएंगी अब इसके उपर देखिये तो यह देखिये red bindis हाना red color because हम red day भी celebrate कर रहे हैं और हम grandparents day भी celebrate कर रहे हैं so you will put bindis like this okay आप खुद करना okay bindis खुद लगा ना आप ऐसे उपर put bindis like this you can put big red bindis then a small red bindis बड़ी बिंदी थोड़ी सी छोटी बिंदी हाना इस तरह से आप इस पे stick कर सकते हैं fine तो हमारे पास गोल गोल circular bindis हैं so we are sticking them here प्यारा सा कार्ट बन रहा है ना आप चाहें तो इसके उपर एक और लगा सकते हैं fine जितना आपके कार्ड में space हो उसके according आप अपने कार्ड को अच्छी तरह से decorate कर दीजिए okay so here it is done see it's looking so nice अपने hand painted कार्ड है and now what we will do आपको sketch pen लीजिए या colored pen लीजिए crayon ले सकते हैं and then card के अंदर we will write a nice message happy grand parents day then you can also write to my dear अप किसको देना चाह रहे हैं दादा को दादी को नाना को या नानी को और आप उनको प्यार से क्या बुलाते हैं to my dearest नानू बोलते हैं नानी बोलते हैं दद्दू बुलाते हैं दादी बुलाते हैं या दादू दादी को दे रहे हैं तो आप लिखिए दादू दादी you can also make another card नानू नानी के लिए अलग बना सकते हैं नानू और नानी किती प्यारे होते हैं अपने grandparents अच्छे से card में message लिखिए और अगर नानू नानी दादा दादी दूर रहते हैं तो आप photograph क्लिक करके भेज़ सकते हैं अपने card की हाना ओके नाउ सी ये आपका प्यारा सा grandparents day के लिए आपके हातों से बना हुआ प्यारा सा चोटा चोटा कार्ड रेडी हो गया अब आप red कलर की dress पहनना और अपना ये red कलर का card के साथ अपना photograph मुझे भेजो दादा दादी नानानी को भेजो okay so happy grandparents day children and happy red day bye